स्वागत है आप सभी का Udit pharmacy online learning platform पर। मेरा नाम अखिलेश यादव है और मैं बी टू ऑनलाइन पाठशाला यूट्यूब चैनल पर बायोलॉजी पढ़ाता हूँ। आइए इस वीडियो में D pharma B pharma entrance exam का बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर कोशिका के बारे में अध्ययन करते हैं। यह चैप्टर एंट्रेंस एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से डेफिनेटली एक दो प्रश्न आपके एंट्रेंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। सबसे पहले देखिए कोशिका होती क्या है, पूरा चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, कोई क्वेश्चन बाहर से नहीं पूछा जाएगा। आप ध्यान से इस चैप्टर को कंप्लीट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट चैप्टर है। कोशिका क्या होती है सबसे पहले यह जान लीजिए। कोशिका जीवन की रचनात्मक और कार्यात्मक और मूलभूत इकाई है। सिंपल शब्दों में समझ लीजिए, जीवन की जो मूलभूत इकाई होती है उसे ही कोशिका कहते हैं। सर्वप्रथम कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने कॉर्क में की थी, जो कि एक मृत कोशिका थी। कह सकते हैं बहुत ही सिंपल शब्दों में सर्वप्रथम कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने किया था और जो कोशिका खोजे थे रॉबर्ट हुक ने वो मृत कोशिका थी। आगे बात करते हैं वहीं जीवित कोशिका के बारे में, तो जीवित कोशिका की खोज लियोनहाक ने सर्वप्रथम जीवित कोशिका की खोज की थी। और जो कोशिका का अध्ययन किया जाता है उस विज्ञान को प्रश्न बोर्ड एग्जाम में पूछा गया था और आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछा गया है कई बार कि कोशिका का अध्ययन किस विज्ञान के अंतर्गत करते हैं। तो कोशिका का अध्ययन जिस विज्ञान के अंतर्गत करते हैं उस विज्ञान को साइटोलॉजी कहते हैं, कोशिका विज्ञान कहते हैं। तो कोशिका विज्ञान के जो जनक हैं रॉबर्ट हुक को कहा जाता है। कोशिका विज्ञान के जनक रॉबर्ट हुक को कहा जाता है। बहुत ही सिंपल शब्दों में समझ लीजिए कोशिका किसे कहते हैं। जीवों की जैविक क्रियाओं की रचना करने वाली तथा उनका संचालन करने वाली मौलिक इकाई को कोशिका कहते हैं। जीवों की जो जैविक क्रिया होती है उस क्रियाओं का रचना करने वाली तथा संचालन करने वाली जो इकाई होती है उस इकाई को, उस मौलिक इकाई को ही कोशिका कहते हैं। इंग्लिश में बात करते हैं तो cell is the structural and functional unit of life. इतनी बात आपको समझ में आई। बहुत ही सिंपल शब्दों में समझिए, कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने किया था जो कि मृत कोशिका थी। सर्वप्रथम रॉबर्ट हुक ने एक मृत कोशिका की खोज की थी। उसके बाद जीवित कोशिका की खोज लियोनहॉक ने किया था। और जो कोशिका का अध्ययन है वो साइटोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है और साइटोलॉजी के जो जनक है रॉबर्ट हुक को कहा जाता है। सबसे बड़ी कोशिका की बात करते हैं तो तंत्रिका कोशिका सबसे बड़ी कोशिका होती है, जिसे इंग्लिश में नर्व सेल के नाम से जानते हैं। सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्मा होती है, पीपीएलओ। ठीक है, आगे देखिए कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स पॉइंट जहां से बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछे गए हैं एक नंबर में और एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। कोशिका में स्वजनन पाया जाता है। कोशिकाओं में स्वजनन होता है। स्वजनन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें बाह्य कारकों की कोई आवश्यकता नहीं होती है। वहीं बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट जहां से एंट्रेंस एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है। आर विरचाव जो वैज्ञानिक हैं इन्होंने बताया था कि नई कोशिका का जो निर्माण होता है पुरानी कोशिकाओं से होता है। आर विरचाव वैज्ञानिक ने बताया था नई कोशिका का निर्माण पुरानी कोशिकाओं के विभाजन से होता है। इस पर आप डबल स्टार लगा लीजिए। यहाँ से आपके D.Pharma Entrance Exam में क्वेश्चन पूछे जा सकता है कि जो नई कोशिका का निर्माण होता है पुरानी कोशिकाओं के द्वारा, पुरानी कोशिकाओं के विभा-, पुरानी कोशिकाओं के विभाजन से होता है। आर विरचाव वैज्ञानिक ने बताया था कि नई कोशिका का जो निर्माण होता है पुरानी कोशिकाओं के विभाजन से होता है। आगे बात करते हैं, सबसे भारी और बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा है। इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। शुतुरमुर्ग का जो अंडा होता है उसे सबसे भारी और सबसे बड़ी कोशिका श्रेणी के अंतर्गत रखा जाता है। कोशिकाओं के प्रकार की बात करते हैं तो कोशिका दो प्रकार की होती है। कोशिका के प्रकार, कोशिका दो प्रकार की होती है, प्रोकार्योटिक कोशिका और यूकार्योटिक कोशिका। इन दोनों कोशिका, प्रोकार्योटिक कोशिका और यूकार्योटिक कोशिका की खोज डॉजेट्री और अलेन वैज्ञानिक ने की थी। यहाँ पर बहुत से स्टूडेंट को मिसअंडरस्टैंडिंग होती है। बहुत से स्टूडेंट बोलते हैं कोशिका दो प्रकार की होती है, एक कोशिकीय, बहुकोशिकीय। डियर स्टूडेंट, ये गलत है। कोशिका दो प्रकार की होती है, प्रोकार्योटिक और यूकार्योटिक। कुछ स्टूडेंट बोलते हैं कि कोशिका दो प्रकार की होती है, पादप कोशिका, जंतु कोशिका। यह भी गलत है। कोशिका दो प्रकार की होती है, प्रोकार्योटिक और यूकार्योटिक। देखिए, जंतुओं को वर्गीकरण किया गया है कोशिका के आधार पर, तब वहां पर जंतुओं को कोशिकाओं के आधार पर दो भागों में बांटा गया है, एक, एक कोशिकीय और दूसरा बहुकोशिकीय। उसकी बात हम लोग अलग कर लेंगे, आपके सिलेबस में नहीं है। आगे देखते हैं, आगे ध्यान से देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है यह चैप्टर, जरूर तैयार कीजिए। अगले जो पॉइंट आएंगे वो बहुत ही कमाल के पॉइंट हैं, आपके एंट्रेंस एग्जाम में वहाँ से प्रश्न पूछे गए हैं। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट को आप समझ लीजिए, प्रोकार्योटिक कोशिका और यूकार्योटिक कोशिका के बीच एक कड़ी पाई जाती है, उस कड़ी को मीजोकार्योटिक कोशिका कहते हैं। इसकी खोज डच वैज्ञानिक ने की थी। प्रोकार्योटिक कोशिका और यूकार्योटिक कोशिका के बीच एक कड़ी पाई जाती है, जिसको प्रोकार्योटिक की श्रेणी में नहीं रखते हैं और यूकार्योटिक कोशिका की श्रेणी में नहीं रखते हैं। जो बीच की कड़ी होती है उसे मीजोकार्योटिक कोशिका के नाम से जानते हैं। इस कोशिका की खोज, इस श्रेणी की खोज डच वैज्ञानिक ने की थी। आगे देखिए प्रोकार्योटिक कोशिका के बारे में। प्रोकार्योटिक कोशिका में केंद्रक झिल्ली, केंद्रक, सुविकसित कोशिकांग अनुपस्थित होते हैं। कहने का मतलब है प्रो, जो प्रोकार्योटिक कोशिका होती है इसमें केंद्रक झिल्ली, केंद्रक और जो सुविकसित कोशिकांग होते हैं इनकी अनुपस्थिति होती है। और प्रोकार्योटिक कोशिका की जो कोशिका भित्ति होती है म्यूरेन या पेप्टाइडोग्लाइकोन की बनी होती है। पेप्टाइडोग्लाइकोन की या म्यूरेन की प्रोकार्योटिक कोशिका की जो कोशिका भित्ति होती है म्यूरेन या पेप्टाइडोग्लाइकोन की बनी होती है। आगे देखिएगा, प्रोकार्योटिक कोशिका में जो हिस्टोन प्रोटीन होता है यह नहीं पाया जाता है। प्रोकार्योटिक कोशिका में हिस्टोन प्रोटीन का अभाव होता है। उदाहरण देख लेते हैं, प्रोकार्योटिक कोशिका का जो उदाहरण है यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। बैक्टीरिया प्रोकार्योटिक कोशिका के अंतर्गत आता है या यूकार्योटिक कोशिका के अंतर्गत आता है, इस तरीके के प्रश्न एंट्रेंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो प्रोकार्योटिक कोशिका बैक्टीरिया में पाई जाती है, साइनोबैक्टीरिया में पाई जाती है, वायरस में पाया जाता है और पीपी येलो में, ब्लू ग्रीन अलगी में, ये सभी मुख्य उदाहरण हैं प्रोकार्योटिक कोशिका के। आगे बात करते हैं यूकार्योटिक कोशिका के बारे में।
यूकैरियोटिक कोशिका में कोशिका भित्ति सेलुलोज या पेक्टोज की बनी होती है। जो यूकैरियोटिक कोशिका होती है इसकी जो कोशिका भित्ति होती है सेलुलोज की या पेक्टोज की बनी होती है। यूकैरियोटिक कोशिका में कोशिका झिल्ली केंद्रक पूरी तरह से विकसित कोशिकांग पाए जाते हैं। कहने का मतलब है जो यूकैरियोटिक कोशिका होती है इसमें जो कोशिका झिल्ली हो गया, केंद्रक हो गया या कोशिकांग हो गए, ये पूरी तरीके से विकसित होते हैं। जबकि प्रोकैरियोटिक में पूरी तरीके से विकसित नहीं होते, केंद्रक भी पूरी तरीके से विकसित नहीं होता है, केंद्रक झिल्ली भी पूरी तरीके से विकसित नहीं होती है प्रोकैरियोटिक में। लेकिन वहीं पर बात करते हैं यूकैरियोटिक में तो पूरी तरीके से विकसित होती है केंद्रक भी और केंद्रक झिल्ली, कोशिका भित्ति, ये सभी की सभी पूरी तरीके से विकसित होते हैं यूकैरियोटिक कोशिका में। आगे देखिए, यूकैरियोटिक कोशिका के जो गुणसूत्र में हिस्टोन पाया जाता है, प्रोकैरियोटिक में हिस्टोन नहीं पाया जाता है। हिस्टोन एक प्रकार का प्रोटीन होता है जो प्रो, प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं पाया जाता, लेकिन यूकैरियोटिक कोशिका में पाया जाता है, जो कि क्षारीय होता है। फिर समझ लीजिए, यूकैरियोटिक कोशिका में गुणसूत्र में हिस्टोन प्रोटीन पाया जाता है जो क्षारीय होता है। उदाहरण देख लीजिए यूकैरियोटिक कोशिका के, सभी जंतु कोशिका में यूकैरियोटिक कोशिका होती है, प्रोटोजोआ में भी यूकैरियोटिक कोशिका पाई जाती है। इसके अलावा एक चीज़ और समझ लीजिए, कोशिकाओं में अनेक प्रकार की संरचना पाई जाती है जिन्हें कोशिकांग कहते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि कोशिकाओं में अनेक प्रकार की जो संरचना दिखाई देती है उसे क्या कहते हैं, तो उसे कोशिकांग कहते हैं। अब बात करते हैं कोशिका के भाग के बारे में। सेल्स ऑफ पार्ट्स, पार्ट्स कितने होते हैं सेल के, कोशिका के कितने भाग होते हैं, तो कोशिका के मुख्यतः तीन भाग होते हैं, कोशिका भित्ति, जीवद्रव्य और रसधानियाँ। फिर से देख लीजिए, कोशिका के तीन मुख्य भाग होते हैं, कोशिका भित्ति, जीवद्रव्य और रसधानियाँ। रसधानियाँ को रिक्तिकाएं भी कहते हैं, रिक्तिकाएं भी कहते हैं रसधानियों को। देख लीजिए, कोशिका भित्ति जिसे इंग्लिश में सेल वॉल कहते हैं, जीवद्रव्य जिसे इंग्लिश में प्रोटोप्लाज्म कहते हैं, रसधानियाँ को वैक्यूल कहते हैं इंग्लिश में। आगे बढ़ते हैं, सभी बातों को आप अच्छे समझ लीजिए। प्रोकैरियोटिक कोशिका में केंद्रक पूरी तरीके से विकसित नहीं होता है, लेकिन यूकैरियोटिक कोशिका में केंद्रक पूरी तरीके से विकसित होता है। अब आइए जानते हैं कोशिका भित्ति के बारे में। कोशिका भित्ति से प्रश्न बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, जो एंट्रेंस एग्जाम होता है यहाँ भी कोशिका भित्ति इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाती है। देखिए ध्यान से, पादप कोशिका की सबसे बाहरी कठोर, मजबूत, मोटी तथा निर्जीव आवरण को कोशिका भित्ति कहते हैं। जो पादप कोशिका होती है, एक बार समझ लीजिए, कोशिका भित्ति पादप कोशिका में ही पाई जाती है, जंतु कोशिका में पाद कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। पादप कोशिका में कोशिका भित्ति पाई जाती है, लेकिन जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। तो पादप कोशिका की सबसे बाहरी कठोर, मजबूत तथा जो निर्जीव आवरण होता है उसे ही कोशिका भित्ति कहते हैं। कोशिका भित्ति की खोज रॉबर्ट हुक ने किया था। जो कोशिका भित्ति होती है इसकी खोज रॉबर्ट हुक ने किया था। कोशिका भित्ति पादप में उपस्थित होती है, कोशिका भित्ति पादप में उपस्थित होती है तथा जंतु में अनुपस्थित होती है। पादपों में कोशिका भित्ति सेलुलोज या पेक्टोज की बनी होती है। लिख लीजिए, जो पादप कोशिका में जो कोशिका भित्ति होती है सेलुलोज की या पेक्टोज की बनी होती है। कवक ईस्ट की जो कोशिका भित्ति होती है यह काइटिन की बनी होती है। कवक ईस्ट की कोशिका भित्ति काइटिन की बनी होती है। जीव द्रव्य के बारे में देखते हैं, जिसे इंग्लिश में प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। जीव द्रव्य सभी सजीव कोशिकाओं में पाया जाता है। जीव द्रव्य सभी जितने भी सजीव जीव हैं उनके कोशिकाओं में पाया जाता है। जीव जीव द्रव्य को जीवन का भौतिक आधार कहा जाता है। जो जीव द्रव्य होता है इसे जीवन का भौतिक आधार कहा जाता है। नोट कर लीजिए, कोशिका के किस भाग को जीवन का भौतिक आधार कहा जाता है? जीव द्रव्य भाग को जीवन का भौतिक आधार कहा जाता है। जीव द्रव्य का जो पीएच मान होता है 6.5 से लेकर 7.0 तक होता है। पीएच मान पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, जो केमिस्ट्री के स्टूडेंट हो वो जानते होंगे पीएच के बारे में भली भांति। तो जीव द्रव्य का पीएच मान 6.5 से 7.0 तक होता है। प्रोटोप्लाज्म नामक जो प्रोटोप्लाज्म प्रोटोप्लाज्म नाम सर्वप्रथम पुरकंजे तथा एच बी मोहल वैज्ञानिक ने दिया था। सबसे पहले प्रोटोप्लाज्म जो नाम है सर्वप्रथम पुरकंजे तथा एच बी मोहल वैज्ञानिक ने दिया था। अब बात करते हैं जीव द्रव्य के गुण क्या होता है। तो देख लीजिए, जीव द्रव्य रंगहीन, अर्धपारदर्शी तथा अर्ध तरल पदार्थ होता है। जीव द्रव्य रंगहीन, अर्धपारदर्शी तथा अर्ध तरल पदार्थ होता है, जिसमें 60 से 70 फीसदी जल पाया जाता है। 60 से 70 फीसदी जल पाया जाता है जीव द्रव्य में। जीव द्रव्य में जीव द्रव्य जो होता है एक प्रकार का जटिल मिश्रण होता है, जिसमें ऑक्सीजन, कार्बन, हाइड्रोजन तथा नाइट्रोजन मुख्य रूप से पाया जाता है। जीव द्रव्य के जटिल मिश्रण में ऑक्सीजन, कार्बन, हाइड्रोजन तथा नाइट्रोजन मुख्य रूप से पाया जाता है। आगे बात करते हैं, जीव द्रव्य में ब्राउनी गति होती है। इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। कोशिका के किस भाग में ब्राउनी गति होती है? तो जीव द्रव्य जो भाग है कोशिका का, इसमें ब्राउनी गति होती है। आगे देखते हैं, आइए अब देखते हैं कोशिका का जो तीसरा भाग है, रसधानियां या रिक्तिकाएं। रिक्तिकाएं पादप कोशिका में पाई जाती है। कोशिका द्रव्य में गोल खोखले स्थान को रसधानियां कहते हैं। कोशिका द्रव्य में रिक्तिकाएं पाई जाती हैं। ये जो रिक्तिकाएं होती हैं, जो रसधानियां होती हैं, गोल होती हैं, खोखली होती हैं, इन्हें ही कोशिका द्रव्य में जो गोल और खोखला स्थान होता है इसे ही रसधानियां कहते हैं। और जो रसधानियां या जो रिक्तिकाएं नाम है, यह डुजार्डिन वैज्ञानिक ने दिया था। डुजार्डिन वैज्ञानिक ने रिक्तिकाएं या रसधानियां नाम सबसे पहले दिया था। आगे बात करते हैं, रिक्तिका पादप कोशिका में पाई जाती है तथा जंतु कोशिका में अपेक्षाकृत कम पाई जाती है। नोट कर लीजिए, रिक्तिका पादप कोशिका में ही पाई जाती है, जंतु कोशिका में अपेक्षाकृत कम उपस्थित होती है। रसधानियां चार प्रकार की होती हैं, रसधानी, संकुचनशील धानी, पाचन धानी और गैस धानी। नोट कर लीजिए, रसधानियां कितने प्रकार की होती है? चार प्रकार की होती है, रसधानी, संकुचनशील धानी, पाचन धानी और गैस धानी। आगे बात करते हैं कोशिका के मुख्य भाग, जहां से प्रश्न पूछे जाते हैं। अब मुख्य पार्ट स्टार्ट हो रहा है एंट्रेंस एग्जाम का डी फार्मा में।
यहाँ से प्रश्न बनते हैं, जरूर बनते हैं। कोशिका के मुख्य भाग जैसे केंद्रक हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, लाइसोम हो गया, लाइसोसोम हो गया, यहाँ से डेफिनेटली एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। नोट कर लीजिए केंद्रक के बारे में सबसे पहले आप नोट कर लीजिए, ध्यान से समझ लीजिए। कोशिका द्रव्य का वह भाग जो आकार में गोल, अंडाकार, घने गहरे रंग की रचना है, जिसे केंद्रक कहते हैं। केंद्रक की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में की थी। केंद्रक की खोज, देखिए खोज से प्रश्न जरूर बनते हैं, तो याद रखिएगा केंद्रक की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने की थी 1831 में। कोशिका में केंद्रक की संख्या एक होती है, जिसमें प्रोटीन, डीएनए तथा आरएनए पाया जाता है। कोशिका में डीएनए भी पाया जाता है, प्रोटीन भी पाया जाता है और आरएनए भी पाया जाता है। और जो केंद्रक होता है, सॉरी केंद्रक में प्रोटीन भी पाया जाता है, डीएनए भी पाया जाता है और आरएनए भी पाया जाता है। और कोशिका में केंद्रक की संख्या एक होती है और केंद्रक की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में की थी। क्लियर है। और केंद्रक कोशिका द्रव्य का एक भाग होता है। आगे देखिएगा केंद्रक के कार्य। केंद्रक को कोशिका का नियंत्रक कहते हैं। कोशिका का नियंत्रक करने का काम, नियंत्रण करने का काम केंद्रक का होता है। कोशिका का जो भी नियंत्रण करने का काम होता है, कह सकते हैं केंद्रक के द्वारा ही कोशिका पर नियंत्रण किया जाता है। केंद्रक आनुवंशिकता में भाग लेता है। केंद्रक राइबोसोम का निर्माण करता है। ये तीन मुख्य कार्य हैं केंद्रक के, नोट कर लीजिए। केंद्रक को कोशिका का नियंत्रक कहते हैं, केंद्रक आनुवंशिकता में भाग लेता है, केंद्रक राइबोसोम का निर्माण करता है। आगे बात करते हैं जो अगला मुख्य भाग है कोशिका का, लाइसोम, इंपॉर्टेंट है। लाइसोम कोशिका में पाचन की क्रिया को संचालन करता है। पाचन की क्रिया को संचालन करने का काम कोशिका का एक भाग करता है, उस भाग को लाइसोम के नाम से जानते हैं। लाइसोम की खोज सी डी डुए ने चूहे के लीवर में की थी। लाइसोम का नाम नोइकॉफ ने दिया था। नोइकॉफ वैज्ञानिक ने लाइसोम नाम दिया था और इसकी खोज चूहे के लीवर में वैज्ञानिक सी डी डुए ने की थी लाइसोम की खोज। और लाइसोम कोशिका में पाचन की क्रिया को संचालन करता है। आगे देखते हैं अगला जो भाग है इंपॉर्टेंट है, लाइसोसोम के बारे में और जानकारी जान लीजिए। लाइसोसोम को आत्मघाती थैली भी कहा जाता है। आत्मघाती थैली लाइसोम को कहा जाता है। याद रखिएगा लाइसोम को आत्मघाती लाइसोम को आत्मघाती थैली के नाम से जाना जाता है। कार्य देख लीजिए, लाइसोम कोशिका विभाजन को आरंभ करता है। जो लाइसोम होता है कोशिका विभाजन को आरंभ करता है। लाइसोम अस्थियों का निर्माण करता है। अस्थियों का निर्माण कौन करता है? लाइसोम के द्वारा होता है अस्थियों का निर्माण, उसमें मदद करता है। सबसे इंपॉर्टेंट लाइन जो आपको याद करनी है, बीजों में लाइसोम अंकुरण की क्रिया को प्रेरित करता है। इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। बीजों में लाइसोम जो होता है अंकुरण की क्रिया को प्रेरित करता है। अब अगले मुख्य भाग के बारे में देखिए, कोशिका द्रव्य, जिसे इंग्लिश में साइटोप्लाज्म कहते हैं। कोशिका द्रव्य के बारे में देख लीजिए ध्यान से। कोशिका द्रव्य की खोज 1831 में रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। नोट कर लीजिए, कोशिका द्रव्य की खोज 1831 में रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। कोशिका द्रव्य प्लाज्मा मेम्ब्रेन तथा केंद्रक कला के बीच के स्थान से भरा होता है। कोशिका द्रव्य निम्न यौगिक से बना होता है, जो कोशिका द्रव्य यौगिक होता है इन यौगिक के बीच में, मतलब जो कोशिका द्रव्य यौगिक है इसमें कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, प्रोटीन पाया जाता है, लिपिड पाया जाता है, जल पाया जाता है। कोशिका द्रव्य का जो यौगिक होता है इसमें कार्बोहाइड्रेट भी पाया जाता है, प्रोटीन भी पाया जाता है, लिपिड और जल भी पाया जाता है। फिर समझ लीजिए, कोशिका द्रव्य की खोज, कोशिका जो द्रव्य है, कोशिका द्रव्य की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में की थी। कोशिका द्रव्य प्लाज्मा मेम्ब्रेन तथा केंद्रक कला के बीच के स्थान से भरा होता है और इसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, लिपिड, जल पाया जाता है। आगे देखिए, अंतःप्रद्रव्यी जालिका की खोज के आर पोर्टर ने की थी। अंतःप्रद्रव्यी जालिका की खोज के आर पोर्टर ने की थी। इसे अंतःकंकाल भी कहा जाता है। कोशिका के किस भाग को अंतःकाल भी, अंतःकंकाल भी कहा जाता है? तो कोशिका के, कोशिका का एक भाग है जिसे अंतःकंकाल के नाम से जानते हैं, उसे अंतःप्रद्रव्यी जालिका कहते हैं। जो अंतःप्रद्रव्यी जालिका है इसकी खोज के आर पोर्टर ने की थी। आगे देखिए, गाल्जी काय, गोल्जी बॉडी जिसे इंग्लिश में कहते हैं। गाल्जी काय देखिए ध्यान से, जीवित कोशिका में थैलीनुमा संरचना जो समूह में पाई जाती है उसे ही गाल्जी काय कहते हैं। डिटेल में देख लीजिए, जीवित कोशिका में थैलीनुमा संरचना जो समूह में पाई जाती है तथा अंतःप्रद्रव्यी जालिका से चिपकी होती है जिसमें द्रव भरा होता है उसे गाल्जी काय कहते हैं। फिर समझ लीजिए, जीवित कोशिका में जो थैलीनुमा संरचना पाई जाती है जो समूह में होती है, जो अंतःप्रद्रव्यी जालिका से चिपकी होती है जिसमें द्रव भरा रहता है उसे ही गाल्जी काय कहते हैं, गोल्जी बॉडी कहते हैं। और गाल्जी काय की जो गाल्जी काय है, जो गोल्जी बॉडी है, इसकी खोज कैमिलो गोल्जी ने की थी। कैमिलो गोल्जी के नाम पर ही इस भाग को गोल्जी काय कहा जाता है। तो गोल्जी काय की खोज कैमिलो गोल्जी ने अठारह सौ अंठानवे में की थी। और आगे देखिए ध्यान से, गोल्जी काय को पादप में डिक्टोयम कहा जाता है और पादपों में इसकी संख्या 9 से 10 होती है। गोल्जी काय को पादप में डिक्टोयम के नाम से जानते हैं। नोट कर लीजिए, गोल्जी काय को पादप में डिक्टोयम के नाम से जानते हैं और इसकी संख्या 9 से 10 होती है। कार्य देख लीजिए, एक्रोसोम का निर्माण करना तथा विभिन्न पदार्थ जैसे एंजाइम का स्राव करना। जो गोल्जी काय का जो प्रमुख कार्य होता है एक्रोसोम का निर्माण करना और विभिन्न पदार्थों का स्रावण करता है जैसे एंजाइम का। आगे देखिए ध्यान से, कोशिका के अगले मुख्य भाग के बारे में आइए जानते हैं, राइबोसोम के बारे में। इसे आप अच्छे से तैयार कर लीजिए, इंपॉर्टेंट भाग है, यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं एंट्रेंस एग्जाम में। राइबोसोम कोशिका द्रव्य में सबसे अधिक संख्या में पाया जाने वाला एक भाग होता है, जो पदार्थ होता है। राइबोसोम कोशिका द्रव्य में पाया जाता है। सिंपल शब्द में समझ लीजिए, राइबोसोम कोशिका द्रव्य में सबसे अधिक संख्या में पाया जाता है। राइबोसोम की खोज पैलाडे ने जंतु कोशिका में की थी 1955 में। राइबोसोम की खोज पैलाडे वैज्ञानिक में पैलाडे वैज्ञानिक ने जंतु कोशिका में 1955 में की थी। वहीं पादप कोशिका में रोबिन्स तथा ब्राउन ने उन्नीस सौ तिरपन में राइबोसोम की खोज की थी। दो बात याद रखिएगा, राइबोसोम की खोज की गई जंतु कोशिका में पैलेडे ने किया था 1955 में और पादप कोशिका में रोबिन्स तथा ब्राउन ने उन्नीस सौ तिरपन में किया था। आगे बात करते हैं, राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। जो राइबोसोम होता है इसे प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। प्रोटीन की फैक्ट्री कोशिका के किस भाग को कहते हैं? राइबोसोम को कहते हैं। राइबोसोम राइबोन्यूक्लिक अम्ल तथा प्रोटीन के कण होते हैं। जो राइबोसोम होते हैं एक प्रकार के कण होते हैं जिसमें राइबोन्यूक्लिक अम्ल तथा प्रोटीन पाया जाता है। अगला भाग तारक काय, जिसे सेंट्रियोसोम के नाम से जानते हैं। तारक काय गोलाकार छोटे अनियमित आकार के छड़नुमा तथा एंजाइम युक्त कण होते हैं जिसकी संख्या एक होती है। तारक काय की खोज बेंडन ने की थी तथा इसका नाम विब्रोबरी ने इसका नाम तारक काय रखा था। कहने का मतलब है तारक काय की जो खोज की थी वो बेंडन वैज्ञानिक ने की थी। और जो तारक काय होते हैं ये गोलाकार छोटे अनियमित आकार के छड़नुमा तथा एंजाइम युक्त कण होते हैं जिनकी संख्या एक होती है। तारक काय में दो छोटी रचनाएं पाई जाती हैं। तारक काय में दो छोटी रचनाएं पाई जाती हैं जिन्हें सेंट्रियोल्स कहा जाता है। सेंट्रियोल्स कहा जाता है। फिर समझ लीजिए, तारक काय में दो छोटी रचनाएं पाई जाती हैं जिन्हें सेंट्रियोल्स कहा जाता है। अब अगले मुख्य भाग की तरफ बढ़ते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। माइटोकॉन्ड्रिया के पर पढ़ते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया क्या होती है, जानते हैं इसके बारे में। माइटोकॉन्ड्रिया आप जानते हैं इसे पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं। इंपॉर्टेंट है, power house of cells mitochondria को कहा जाता है। यूकैरियोटिक कोशिका के कोशिका द्रव्य में माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। यूकैरियोटिक की कोशिका द्रव्य में माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया की जो खोज है कोलिकर वैज्ञानिक ने की थी और माइटोकॉन्ड्रिया जो नाम है बेंडा ने अठारह सौ संतानवे ईस्वी में सन में दिया था। नोट कर लीजिए, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज कोलिकर वैज्ञानिक ने किया था और माइटोकॉन्ड्रिया जो नाम है यह नाम बेंडा वैज्ञानिक ने दिया था अठारह सौ संतानवे में। माइटोकॉन्ड्रिया का जो माइटो काम होता है यह कोशिका को एनर्जी देता है, ऊर्जा देता है। किस फॉर्म में देता है? एटीपी के फॉर्म में देता है। और एटीपी का पूरा नाम होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। डी फार्मा में कई बार पूछा गया है एटीपी का पूरा नाम, तो एटीपी का पूरा नाम होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। फिर से देख लीजिए, माइटोकॉन्ड्रिया के द्वारा उत्पन्न जो ऊर्जा मिलती है वो एटीपी के फॉर्म में मिलती है। एटीपी का पूरा नाम होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। फिर समझ लीजिए, माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका को ऊर्जा प्रदान करता है किस फॉर्म में? एटीपी के रूप में, एटीपी फॉर्म में। एटीपी का पूरा नाम होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। आगे देखिए, अब आइए बहुत ही महत्वपूर्ण भाग के बारे में चर्चा करते हैं। कोशिका का महत्वपूर्ण भाग है लाइसोसोम। इसकी खोज, लाइसोसोम की खोज डी डुए नामक वैज्ञानिक ने की थी। कोशिका में पुटिका थैली के रूप में उपस्थित होती है। ये कोशिका के अंदर किसी बाह्य पदार्थ जैसे जीवाणु आदि को नष्ट कर देती है। जो लाइसोसोम है जीवाणु को नष्ट करने में मदद करती है। ये पुरानी और मृत कोशिका को नष्ट करने में भी सहायक होती है।
बोर्ड, बोर्ड एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है कि जो पुरानी और मित्र कोशिका है इसे नष्ट करने का काम कोशिका का किस भाग में होता है? तो पुरानी और मित्र कोशिका जहाँ पर नष्ट होती है उस भाग को लाइसोसोम कहा जाता है। देखिए बोर्ड एग्जाम कहने का मतलब है पहले बोर्ड एग्जाम का जो पेपर होता था उसमें इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों कंबाइंड होता था, अब नहीं होता है। तो जो पुराने पेपर आप देखेंगे 2016 के, 2017 के यूपी बोर्ड के, तो उसमें आप देखेंगे लाइसोसोम से प्रश्न पूछे गए हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट भाग है, यहाँ से एंट्रेंस एग्जाम में भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो लाइसोसोम का जो कार्य होता है पुरानी और मृत कोशिका को नष्ट करने में सहायक होते हैं। जो पुरानी हो जाती हैं कोशिका मृत हो जाती हैं, उसे नष्ट करने में लाइसोसोम भूमिका निभाता है। आगे देखते हैं, हैकेल ने 1865 में लवक की खोज की थी। लवक भी एक प्रमुख भाग है कोशिका का, जहाँ से प्रश्न एंट्रेंस एग्जाम में नहीं बनते हैं, लेकिन इतना समझ लीजिए हैकल ने 1865 में लवक की खोज की थी। अब देखते हैं कोशिका विभाजन, बहुत ही एक अलग टॉपिक है, एक अलग थोड़ा सा हट के टॉपिक है कोशिका चैप्टर से, लेकिन यहाँ से एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चन नहीं बनते, लेकिन फिर भी पढ़ लीजिए, डी फार्मा में तो नहीं ही बनते हैं। देखिए ध्यान से, कोशिका विभाजन प्रश्न बन सकते हैं, इसलिए थोड़ा सा आप देख लीजिए। पुरानी कोशिकाओं से विभाजन द्वारा नई कोशिका के निर्माण की प्रक्रिया कोशिका विभाजन कहलाती है। जंतु कोशिका में कोशिका विभाजन की खोज फ्लेमिंग ने की थी, इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। जंतु कोशिका में कोशिका विभाजन की खोज फ्लेमिंग ने की थी। अब देखते हैं कोशिका चक्र क्या होता है, ध्यान समझ लीजिए। कोशिकाओं का निर्माण से लेकर कोशिकाओं के विभाजन द्वारा नई कोशिका बनने की सारी प्रक्रिया को कोशिका चक्र कहते हैं। कहने मतलब कोशिका चक्र एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें कोशिकाओं का निर्माण से लेकर उनके नई कोशिका बनने तक की पूरा सफर होता है, उसे ही कोशिका चक्र कहते हैं। फिर से डिटेल में देख लीजिए, कोशिकाओं का निर्माण से लेकर कोशिकाओं के विभाजन द्वारा नई कोशिका बनने की सारी प्रक्रिया को कोशिका चक्र कहते हैं। हावर्ड और पेल्फ ने कोशिका चक्र को चार अवस्था में दर्शाया था, जीवन अवस्था, यस अवस्था, जी टू अवस्था, यम अवस्था। देखिए जीवन अवस्था क्या होती है। जीवन अवस्था में आरएनए तथा प्रोटीन संश्लेषण की क्रिया होती है। जीवन अवस्था में आरएनए तथा प्रोटीन संश्लेषण की क्रिया होती है। यस अवस्था में डीएनए का संश्लेषण होता है, जो यस अवस्था है इसमें डीएनए का संश्लेषण होता है। जी टू अवस्था में, इस अवस्था में विभाजन की तैयारी होती है। वहीं बात करते हैं यम अवस्था में, तो यम अवस्था में विभाजन की प्रक्रिया को चार चरणों में बांटा गया है, प्रोफेज, मेटाफेज, टीलोफेज और अंतरावस्था। अगर आप चाहते हैं प्रोफेज, मेटाफेज, टीलोफेज, अंतरावस्था के बारे में पढ़ने के लिए तो आप बी टू ऑनलाइन पाठशाला यूट्यूब चैनल पर सर्च कर सकते हैं, वहाँ पर डिटेल में बताया गया है। हमें उम्मीद है कि यह चैप्टर आपको अच्छे से तैयार हो गया होगा। Udit Pharmacy.